ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल नामक नक्षत्र होगा तथा मीन राशी में चंद्रमा बिद्दिमान रहेंगे दिशासूल की अगर हम बात करें तो वो दक्षिन दिसा में होंगे इसलिए दक्षिन दिसा की यात्रा करना नुकसांदाई साबित होगा अगर किसी कारण दक्षिन दिसा की यात्रा करना बहुत करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्ड़े आप अपने खृत्र के पंचांग अत्वा के लेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरीदेव जोकी करक राशी में, वहीं चंद्रमा मीन राशी में, मंगल ग्रह सिंग राशी में, बुध करक राशी में, देव गुरु ब्रहस पती जोकी कुम्ब राशी में, शुक्र ग्रह सिंग राशी में, श तो अब हम आपको मेज से ले करके मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी पल बताने जा रहे हैं। हमारे इस गैनवर्धक वीडियो को अंतितक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेज सरासी की। भागिशाली अंक एक होगा, भागिशाली रंग आपका पीला होगा। आज आपका कोई सपना साकार होने वाला है, इसने अपने सभी कारियों पर पूरी तरह ध्यान के इंद्रित रखे। विध्यारतियों को प्रतियोगी परिक्षा में उचित परिणाम हासिल होगे। और उपाई के रूप में भागवान शंकर जी के मंदिर में सफेद रंग का फूल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक तीन होगा, भागिशाली रंग आपका ओरेंज होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की। धर्म और अध्यात्म के प्रती विश्वास आपके अंदर शांती और सकारत्मक उर्जा का संचार करेगा। जीवन के प्रतीक पहलू पर सकारत्मक दरश्टिकोन रखना आपको बहतरीन उपलब्दी हासिल करवाएगा। नया वाहन, नई भूमी, नया काम या कोई भी ऐसा कार्य आपको मिलने वाला है जो बहुत दिनों से प्रतिक्षारत था। याने जिसकी आप प्रतिक्षा कर रहे थे। उपाय के रूप में घर से निकलते समय एक इलाईची खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की, घर में परिवर्तन की योजना बनेगी या फिर घर बदलने का विचार भी आप कर सकते हैं, सकरात्मक विचार उसे आप भरपूर रहेंगे, अगर प्रापर्टी या किसी अन्यमुद्दे को लेकर रिष्टेदारों के बीच गलत फेमिया चल रही है, तो वो किसी के बीच बचाओ से या मध्यस्ता से दूर हो जाएगी, आपसी संबंद आपके पुना अच्छे हो जाएंगे, उपाय के रूप में चावल का दान, किसी भी जर्वतमन व्यक्ति को करना, आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिश अपनी पड़ाई के प्रती बच्चों की पूर्ण एकागरता रहेगी, दूसरों की समस्या में न उल्चे तो ही बहतर रहेगा, पड़ोसियों के साथ किसी बात को ले करके कहा सुनी या व्यचारिक मदभेद उत्पन हो सकते हैं, किसी कर्मचारी की लापरवाही के कारण आ आपका भागिशाली अंक चार होगा, भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा, अब हम बात करते हैं कन्याराशी की, इस समय ग्रहों के इस्तिती बहतरीन उपलब्धियां आपको प्राप्त करने का योग बना रही है, अब अपने अंदर अद्भूत उर्जा व आत्मेश किश्वास महसूस करेंगे, तथा कारिक्षमता में इजाफा होगा, अपने मन मताबिक कारी करने से आपको रहत मिलेगी, किसी किसी समय भाउकता और आलस्सी की वजह से बनते बनते कामों में रुकावट आ सकती है, इसलिए लापरवाही न बरते, सभी कारियों को गंभीरत पुरवक आपको करना चाहिए, उपाई के रूप में यदि आप भगवान विश्णुजी के मंदिर में केला चड़ाएंगे, तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा, आपका भागिशाली अंक नो होगा, भागिशाली रंग आपका लाल होगा, अब हम बात करते हैं त इलकारी संबर्दित, कोई शुब सूचिना या अच्छा समाचार मिलने वाला है, संतान की उन्नति तथा प्रगती होगी, नए वाहन, नई जंबेडारी आपको मिलने वाली है, प्रापर्टी में भी आपको फाइडा हो सकता है, उपाई के रूप में मीठा दही शंकर भग कोको और अधिक मजबूत करने के लिए दिन उत्तम है, भाग्या आपके लिए लापदायक परिस्तियों का निर्मान करेगा, घर की सुक्सुधाओं संबंदी, कारियों में आपका समय वितीत होगा, कुछ नकरत्मक प्रबत्ती के लोग आपको नुकसान पहुँचाने का प वश्यक होगा, वरना आप नुकसान में आ सकते हैं, और उपाय के रूप में घर से निकलते समय गुड़ खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा, आपका भाग्यशाली अंक पांच होगा, भाग्यशाली रंग आपका नीला होगा, अब हम बात करते हैं धनुराशी आज रोज मर्रा की दिन्चरिया से हटकर कुछ रचनात्मक और रुची संबंधी कारियों में आपका समय बितित होगा, किसी रिष्टिदार के साथ चलिया रही, पुरानी समस्या का समाधान किसी के मध्यस्ता से हल हो जाएगा, कुल मिलाकर के समय खुश्णुमा रहेगा, रिष्क प्रवत्ति के लोगों को जो है आज साउधानी बरतना चाहिए, किसी भी काम में रिष्क न लेना चाहिए, और उपाई के रूप में यदि आप पीले रंग की कोई भी वस्तु का डान किसी भी गरीव या जरवत्मन यक्ति को करेंगे, तो आपका डिन शुपलदा यसाबित होगा, आपका भागिशाली अंक tín होगा, भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा, अभ हम बात करते ही मकर राशी की, धार्मिक व अध्यात्र में आपको फायदा होगा, आपका रुजहान वहाँ पर ज़्यादा रहेगा, आपको मनसिपव शारीरी ग्रूप स स्वस्थ भी महसूस करेंगे कोई महत्वपूर्ण सूचना या समाचार मिलेगा जिसे मन आपका प्रसंद रहेगा कोई समय से आपने जो लक्ष निर्धारित किया हुआ है आज उसे पूरे करने का उचित समय है अपने गुस्से पर आपको नियंतरन रखना बहुत आवश्यक होगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय लौंग इलाईची खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते ही कुम्पराशी की आज आपको महत्तुपूर्ण समाचार मिलने वाला है कोई महत्तुपूर्ण जिम्मेडारी भी आपको मिल सकती है धनलाप के साथ साथ नए घर की सुब सूचना भी आपको प्राप्त हो सकती है पदोन्नती के सांथ साथ आपको कोई ऐसा काम भी मिलेगा जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था आर्थी की सिदियां बहतर हो जाएगी कलात्मक क्रियाप कलापों में आपकी रुची रहेगी अपने मन के मुटाबिक कारी करने से आपको सुकून और प्रसनता प्राप्त होगी दूसरों पर विश्वास करने की बजाए अपनी अंतरात्मा के नरणय को आपको प्राक्मिक्ता देना चाहिए आपको अबश्य ही उचित मार्ग दरसन प्राप्त होगा किसी दोस्त या रिस्तिदार का साथ आपके लिए बहुत ज़ादा उपलब्धी कारक रहेगा और उपाई के रूप में भगवान गनेश जी के मंदिर में यदि आप बादाम चड़ाएंगे तो आपका दिन शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आपकी हिम्मत और साहस आज बहुत अधिक रहेगी और उसी के बल बूते पर आप बहतरिन परिनाम भी हासिल करेंगे दो परबार इस्तितियों में सुधार होगा धनलाब होगा परिवार में खुशियाओ का आगमन होगा शुब और मैंगली कारिकरम की योजना भी बनेगी और उपाई के रूप में घर के मंदिर में शहत चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा तो मित्रो या बारा राशी का डेनिक राशी फल और उनको करने वाले उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी करश कर साधर धन्यवाद